राज़ोरी के ढंगरी गाउं में आतंकियों ने साथ ग्रामणों की हत्या करदी 20 अपरेल 2023 पूंच में सैने वाहन को घेल कर निशाना बनाया जुसमें 5 जवान बलिदान हो गए राज़ोरी के केस्री वे हिल छेतर में आतंकी हमले में 5 जवान बलिदान 22 नॉमबर 23 नॉमबर 2023 राज़ोरी के बाजी माल छेतर में मुटभेड में सेना के दो कैप्तन वतीन जवान बलिदान 22 दिसंबर 2023 पूंच के टोपा पीर छेतर में सैने वाहन पर हमला सेना के 4 जवान बल्दान 22 अप्रेल 2024 राजवरी के थाना मंटी के शाहदरा शरीफ इलाके के पास अतंगवादियों द्वारा की गई गोली बारी में 40 वर्ष एक ग्रामेड की मौत हो गई 28 अप्रेल को उधंपुर के बसंतकड इलाके में ग्रामरक्षक ममद शरीफ की हत्या कर दी गई 24 मई 2024 भारती वायू सिना के काफले पर आतंकियों पर घात लगा कर हमला किया हमला पूंच के शाह सितार इलाके में शनिवार शाम 6 बचकर 15 मिनट पर हुआ जब एर फोर्स की स्पेशल गरुड फोर्स आर्मी और जमो कश्मीर पुलिस सर्च ऑपरेशन कर रही थी चाहर आतंकियों ने सनाय टॉप जारही सुरक्षावलों की दो गाड़ियों पर फारिंगी हमले के बात आतंकवादियों जंगल में भागने में सफ़ल हो गए हमला करने के उपरान तातंकी भागने में कामयाब रहे और मुट भेड में सेना का नुकसान जादा दिखा गया निकटवर्ती राजवरी के साथ सीमावर्ती पोंच जिले में पिछले दो सालों में कुछ बड़े आतंकवादी हमले हुए जो इस छेदर में आतंकवादी गतिविजियों के माधिम सी शांती भंक करने के दुश्मन देश द्वारा किये जाने वाले प्रियास लगते हैं आतंकवादी के तुल्ला में सेना को अधिक नुकसान हुआ आज के माहौल में आतंकवादी की ताकत बहुत कम होने के बावजूद हमारे सैनेकों का जादा नुकसान करने में सफल हो रहे हैं जो जनता का विशेह होने के साथ ठोस कदम उठाने के जरुवत पर ध्यान केंदरत होगा फूंच राजवारी सेक्टर में स्थानी समर्थन का एक उतार चड़ावाला इतिहास लाकि ये समय के साथ कम हुआ लेकिन हाल ही की खटनाओं से विदित विपरी दिशाव में संकेत करता है शायद पाकस्तान द्वारा हाल के वर्षों में आबादी को फिर से संगठत करने के कुछ गुप्त प्रयास हुए हो पीर पंजाल के जंगली और चटानी लाकों में एस्थानी समर्थन के बना इस प्रकार के हमले संभब नहीं हो सकते अनुचे 370 के निस्तार करन ने भी कश्मीर को अलगावादी अतिविदियों के लिए मुश्किल बना दिया लेकिन भारती ऐसे ना इवं सुरक्ष एजंसियों का मन्थन करना पड़ेगा कि पिछले वर्षों में क्या कुछ ऐसा हुआ जिसके करन पाकस्तान द्वारा इस प्रकार के उगुरवादी हमले करवाने में सफलता मिल पा रही है पूंचरा जोरी अनंतनाग लोगसवा सीट में आज आता है यहां छटे फेज में 25 माई को वोटिंग है चनाफ के दौरान दुश्पन देश द्वारा इस प्रकार के हमले करवाने के कोशिश भूत में भी होती रही है आज के दौर में खूब माफिया तंतर के अपास हर प्रकार की सुवधा एवं तंतर प्लब्द है तदा सुरक्षा बलो ने पूरे जमो कश्मीर में शांती कायम करने में सफल होने के बावजूर इस प्रकार के उगरवादी हमले रोके जाने के हर संबब प्रयास करने होंग जब ख्रकार के ली दो प्रकार के भीज़ा संब प्रकार के ऍाने के बावजूर एवं तंतर आप के जाए एवं गद पएrice के जाए पाने के जाए गए तंतर प्रकार के रहते हैं।